पारूल गर्ग आज मेकप की दुनिया का ऐसा नाम जिससे अपनी शादी के दिन आज हर लड़की सजना चाहती है क्योंकि वो जितना खुबसूरत आपको सजाएंगी उतने ही खुबसूरत तरीके से आपको ट्रीप भी करेंगी जिसकी वज़े से आज वो इंडिया की वन आटिस्ट बन चुकी है आज इनके प्रफेशनल लाइफ से हम सभी वाकिफ हैं लेकिन इनके पर्सनल लाइफ को कोई नहीं जानता है और खासकर इनके मैरिट लाइफ के बारे में कि यह सिंगल है या डाइवोसी या फिर शादी शुदा अगर शादी शुदा है तो कौन है इनकी हासबमन और अपने हासबयन की फा Серव को अब एक पर क्योंने अपलोड करती है और अगर आप उनसे सजना चाहते यह और शीक ना चाहती है तो कितने रूपे लेकर वह आपको में कम सिंखheen तो आज आपको पारुलगर्स सर्दक्रावश बाली है जो आपको कोई नहीं बताएगा तो आप भी अगर पारूलगर के मेकप की फैन है तो इस वीडियो को लाइक करके 10,000 लाइक टक इस वीडियो को पहुचा दीजिए और नीचे कमेंट सेक्षन में हैस्टेग पारूलगर जरूर लिखेगा तो चलिए यह वीडियो शुरू करत हैं यह कहानी शुरू होती उनीस सो असी में जब ही माचल में एक लिल्की का जन्म हुआ इनके पापा ही माचल से विलॉंग करते थे और ममी महराष्ट से इनकी फैमली में सब डॉक्टर आयस और इंजीनियर थे तो इनके पापा ने इनको समझाया कि तुम्हें अच्छे से इनके calm इनके मुलाकात इनके हजबन अंमिघ से कर आई जो की कोफी पर कराइ तुम्हें बता ओ मेरी प्योठ रएब मेर्यज मैं अमिच को सिर्फ एक बार मिली हो और शादी से पहले बांटे लहीं makaology ग्विश पर फिफटीन मिनुनेと नत य जब इनके हाजबन में अ बहुत ज़्यादा अच्छे लगे और पहली मीटिंग के बाद इन लोगों की बहुत जल्द शादी हो गई पारूल की शादी गुर्गाओं दिल लेके एक बनिया फैमली में हुई है आज इनकी शादी को 18 साल हो चुकी है और अपनी मेरी लाइफ में यह बहुत ज़्यादा खुश है पारूल खुद कहती है कि मुझे बेस्ट लाइफ पार्टनर मिला हुआ है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा समझता है और सपोर्ट भी करता है लेकिन अब बात यह आती है कि पारूल के हजबन इतने ज़्यादा अच्छे हैं तो उनकी फोटो वो सोशल मीडिया प अपलोड नहीं करती है आगे चलकर क्या पता है इनके हजबन भी कैमरा फ्रेंडली हो जाए और बहुत जल्दी आपको शोशल मीडिया पर दिखाई दें पारूल के साथ अगर इनके बच्चों की बात किया जाए तो इनके दो बच्चें वो भी ट्विन्स लड़की का नाम अनवी है और लड़के का नाम विहान है तो चलिए यह थी इनकी पर्सनल लाइफ की बात अब बात करते हैं कि एक लोयर कैसे मेकप आटिस्ट बन गई तो यह बात है जब इनकी शादी होई तो यह एलल भी प्रक्टिस करने कोट जाया करती थी शादी के कुछ दिनों बाद इनके बच्चे उए तब इनको बहुत ज्यादा जाना और घर मैनेज करना बहुत मुष्ट होता था क्योंकि इनके छोटे बच्चे थे हाला कि सस्राल वालों का सपोर्ट फूरा था लेकिन पिर भी बच्चों की छोटे होने की दिखोंए प्रक्टिस करने जाना चूड़न लेकिन उन्होंने पारूल के लिए हाँ कर दिया और उन्होंने मेकप की दुनिया में कदम रख दिया और इन्होंने बहुत ज़्यादा महनत आगर आपको ये लगता है कि अब भी नया-nया मेकप करना शुरू किया है तो आपको गलत लगता है यह इस इंडस्टी में पूरे 10 से 12 साल से हैं और बहुत ज़्यादा महनात कर रही हैं यह अपनी ब्राइट को बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत बना देती हैं अगर आपका भी सपना है कि आप अपनी शादी के दिन इन से सजना जाती है तो आपको पारुल गर्ग से साथ से आज मैने पहले अपनेलेना होगा आपकोगा सेनर कराना है तो आपको 26000 देने होंगे थीज़िट साज़्सIST कराना होगे और जब आपके सीट कंफर्म हो जाएगी तो उसके बाद बाकी पैसे देने होंगे इनके मेकप कोर्स के पूरे चार्ज़स एक लाख सततर हजार है तो चलिए यह चोटी सी इंफोर्मेशन थी पारूल गर्ग से रिलेटेड आई होप आपको सारी इंफोर्मेशन अच्छी पारूल गर्ण बताईए अगर यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो करें लाइक और अपने फैमली और फ्रेंस के सथ जरूर शेयर करिए और नीचे कमेंट सेक्शन में हैस्टैग पारूल गर्ण जरूर लिखेगा करने हो कोई बात या करने हो कोई शीका है तो मुझ नेक्स्ट वीडियो में